दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे इन्हीं के बारे में जिनका पूरा का पूरा एक पोर्टफोलियो आपने इस वीडियो की शुरुआत में देखा। इनकी सिर्फ 23 साल की उम्र थी और रिसेंटली इनकी डेथ हो गई है। Yes, it's a very tragic news. सिर्फ 23 साल की उम्र कोई बहुत ज़्यादा उम्र नहीं होती है। इतनी कम उम्र में डेथ हो जाना अपने आप में ट्रैजिक है। लेकिन एज़ यूजुअल आपको फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो के थ्रू थोड़ा सा एजुकेशन दूंगा, थोड़ी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि क्यों आपके लिए ज़रूरी है नैटी रहना। Guys, it's again the give away time और फिर से मैं इस बार आपके लिए गिव अवे कर रहा हूं वन मंथ का कंप्लीट सप्लीमेंट स्टैक। दोस्तों आपको इस स्टैक के अंदर मिलता है एक वे प्रोटीन, एक असेंशियल अमीनो एसिड, एक मल्टीविटामिन और एक क्रेटीन मोनोहाइड्रेट। दोस्तों ये वन मंथ का कंप्लीट सप्लीमेंट स्टैक मिलेगा किसी एक लकी विनर को और उसके लिए आपको क्या करना है, आपको माई प्रोटीन का जो सेल है जिसके डिटेल आपके सामने यहाँ पर आ रहे हैं, आपको इस सेल में सप्लीमेंट बाय करना है और मुझसे शेयर करना है एक screenshot while applying the coupon code and another screenshot once your order number has been generated. Make sure to follow me on Instagram and share your screenshots in the DM. Best of luck. दोस्तों इस वीडियो की सारी इंफॉर्मेशन न्यूज़ आर्टिकल्स के ऊपर बेस्ड है, जिसके कि लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। आप चाहें तो उन्हें जाकर रीड कर सकते हैं। दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं इन बॉडी बिल्डर के बारे में और इनकी डेथ किस तरीके से हुई, किस तरह से हुई और क्यों हुई। इनकी डेथ दोस्तों हुई है ड्यूरिंग अ सर्जरी। सर्जरी किस चीज़ की हो रही थी? वो अपने जो स्वेट ग्लैंड्स होते हैं, she was trying to remove her sweat glands, और वो स्वेट ग्लैंड्स जिस क्लिनिक से निकलवा रहे थे उसी क्लिनिक का एक तरीके से वो प्रमोशन भी कर रहे थे अपने स्वेट ग्लैंड निकलवाने के साथ साथ। Because she was a Instagram influencer, because she was into fitness, so इसलिए अपने फॉलोअर्स को एक तरीके से ये दिखाने के लिए कि ये कैसे वो खुद अपनी सर्जरी उस क्लिनिक में जाकर करवा रहे हैं और अपने स्वेट ग्लैंड्स निकलवा रहे हैं, उसका प्रमोशन भी साथ साथ हो जाए और उनके खुद के भी वो स्वेट ग्लैंड्स रिमूव करवा रहे थे। उस सर्जरी के दौरान ये हादसा हुआ। अब जितना अभी तक रिपोर्ट्स में आ पाया है, ऐसा पता चला है कि सिंस उनको एनेस्थेटिक जब उनको दिया गया, जब उन्हें एनेस्थेसिया दिया गया, उसके बाद उनकी अचानक से तबीयत बिगड़ी और उसकी वजह से उनको हार्ट अटैक हुआ, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हुई और उसके बाद उनकी इमीडिएट डेथ हो गई, उनका रिवाइवल नहीं हो पाया। और जितने भी उस क्लिनिक के एक्सपर्ट हैं, जितने भी डॉक्टर्स हैं, वो ऐसा बता रहे हैं कि जो ये लेडी थी, इन्होंने अपने जो इनके हिस्ट्री है of usage of anabolic steroid, चाहे एनाबॉलिक स्टेरॉयड हो, चाहे क्लेनबेट्रॉल हो या फिर और कोई ऐसे परफॉर्मेंस एनहेंसिंग ड्रग, उन्होंने ये सारी की सारी चीज़ें सर्जरी से पहले रिवील नहीं करी थी that she was taking any of these substances, whether she was taking them और whether she was abusing them. लेकिन दोनों का ही इफेक्ट आपकी बॉडी के ऊपर काफ़ी अलग तरीके से होता है और एनेस्थीसिया का काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट, जो ये एनेस्थेटिक होते हैं इनको ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। अगर आप if you have been a regular drinker as well, अगर आप अपनी कैफीन इंटेक बहुत ज़्यादा रखते हैं, मतलब इतनी माइन्यूट चीज़ें भी you have to share it with your anaesthetic जब आप किसी सर्जरी में जाते हैं। लेकिन इस केस में तो सिंस उन्होंने एनाबॉलिक स्टेरॉइड का यूसेज भी था, वैसे हालांकि बहुत हैरानी की बात है कि फ़ोटोज़ देखकर आप बहुत आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो एनाबॉलिक स्टेरॉइड इस्तेमाल कर रहे थे या नहीं कर रहे थे, उन्होंने क्लेनबेट्रॉल जैसा कोई सब्सटेंस यूज़ करा होगा या नहीं करा होगा। लेकिन फ़िलहाल जितना अभी तक सामने आ पाया है, जिन्होंने एनेस्थीसिया दिया था उन्होंने ऐसा बताया कि सिंस उन्होंने ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन रिवील नहीं करी थी उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन आया अचानक से, क्योंकि अगर उन्होंने पहले ऐसा रिवील करा होता तो अलग तरीके से उनको एनेस्थीसिया दिया गया होता, उसकी डोसेज अलग रही होती, पहले से ही सारी की सारी तैयारियां की गई होती कि अगर कोई ऐसा कोई रिएक्शन होता है तो उसे किस तरीके से रिवाइव करा जाए, बिकॉज बहुत सारे चेंजेस आ जाते हैं आपकी बॉडी के अंदर जब आप ये सारे के सारे सब्सटेंसेस इस्तेमाल करते हैं। मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों एक बहुत अच्छा, शायद हार्वर्ड का ही मेरे ख्याल से एक आर्टिकल है इसके ऊपर कि आप अगर एनाबॉलिक स्टेरॉइड इस्तेमाल करते हैं या फिर ऐसा कोई सब्सटेंस इस्तेमाल करते हैं तो किस तरीके से आपको इम्पैक्ट पड़ सकता है आपकी सर्जरी के दौरान। बहुत अच्छा आर्टिकल है, आप जाकर उसे एक बार रीड करना और आप जाकर उसमें देखेंगे कि कितना ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आप अगर इस तरीके से कोई भी अगर ऐसा सब्सटेंस अपनी बॉडी के अंदर डालते आ रहे हैं, उसकी हिस्ट्री आपके डॉक्टर को पता होना कितनी ज़्यादा ज़रूरी है, जो आपका ट्रीटमेंट कर रहा है वो भी, जो आपकी सर्जरी कर रहा है वो भी, और जो आपको एनेस्थीसिया देगा उसके लिए भी। क्योंकि जैसे इस इंसिडेंट में हुआ, अचानक से ऐसा कोई अगर इंसिडेंट होता है then the team of expert they need to prepare themselves कि किस तरीके से फिर ऐसे केस में एक पेशेंट को रिवाइव करा जाएगा। And needless to say guys, मैंने आपको कितनी बार कितने सारे Videos के थ्रू अलग अलग Videos में एक पूरी की पूरी मेरी एक प्लेलिस्ट है, उसका लिंक ऊपर सामने आ रहा होगा, say no to steroid and yes to life. कितने मैंने ऐसे Videos करें, कितनी बार मैंने आपको ये चीज़ समझाई है कि डायरेक्टली और indirectly anabolic steroid will have an impact on your body, will have a harmful impact on your body. आपकी हार्ट हेल्थ के ऊपर इसका अच्छा खासा इम्पैक्ट दिखता है। रेगुलर यूजर्स के लिए ज़्यादा होता है, जिन्होंने अपनी लाइफ में कुछ टाइम पीरियड के लिए ऐसा कुछ करा होगा उनके में शायद कम होगा, लेकिन इसकी भी कोई श्योरिटी नहीं है। ऐसे भी काफ़ी बैड लक इंसिडेंट्स होते हैं।
काफ़ी ऐसा सुनने को मिलता होगा आपको कि मैंने आज तक नहीं सुना कि किसी की स्टेरॉइड लेने से डेथ हो गई हो, एम्प से हो जाता है, इससे हो जाता है, उससे हो जाता है, कि ये तो सिर्फ परफॉर्मेंस एनहांसिंग ड्रग होते हैं। इन्हीं परफॉर्मेंस एनहांसिंग ड्रग से आपका धीरे धीरे हार्ट वीक होना स्टार्ट हो जाता है। ये एक तरीके से कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर बनता चला जाता है। अब अगर आप इसी केस में ले लें तो ये आप ये तो नहीं बोल सकते हैं कि हाँ एनाबॉलिक स्टेरॉइड से उनकी डेथ हुई, क्योंकि अब वो तो ड्यूरिंग द सर्जरी हुआ है, जब वो एनाबॉलिक स्टेरॉइड ले रहे थे तब तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन आपका हार्ट कमज़ोर होता चला जाता है with the regular use of these drugs. ये बात मैं आपको बार बार समझाता हूँ। जो ऐसा कहा जाता है कि हमने नहीं सुना आज तक किसी की एनाबॉलिक स्टेरॉइड से डेथ हुई हो, चलो ठीक है, आप ऐसा अगर मानते हैं, बोलना चाहते हैं, ठीक है, आप आर्ग्यूमेंट के लिए इस बात को बोल सकते हैं, लेकिन ये बात जो ये स्टेटमेंट बोलते हैं उनको भी अच्छे से पता है कि आपकी हार्ट हेल्थ वीक होती है, आपका हार्ट वीक होता चला जाता है with regular use and abuse of these performance enhancing drugs. अब एक आर्ग्यूमेंट ये आ सकता है कि जी ऐसा थोड़ी ना है कि एनाबॉलिक स्टेरॉइड जो लोग इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं उनको हार्ट अटैक नहीं होते हैं, ऐसे भी तो लोग हैं जिनको हार्ट अटैक हो रहे हैं और उन, उन्होंने कभी एनाबॉलिक स्टेरॉइड इस्तेमाल नहीं करे। बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि फिर फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें कि डेली रोड रोड एक्सीडेंट्स में करीबन एक लाख या डेढ़ लाख लोगों की डेथ होती है, तो आप सुबह उठोगे, सड़क के बीच में जाके खड़े हो जाओगे और बस के नीचे आ जाओगे, ऐसा तो नहीं है ना। अपनी तरफ से you will make sure कि आप अगर गाड़ी में जा रहे हो, आप सीट बेल्ट पहन रहे हो, आप अच्छे से ड्राइव कर रहे हो, right. So that is the whole point. ऐसे तो डेथ का तो कुछ नहीं पता है कि आज आ जाए, कल आ जाए, चार दिन बाद आ जाए, बीस साल नहीं है, लेकिन अपनी तरफ से हर इंसान ही चाहता है कि भाई जितना लेट आए उतना अच्छा है, है ना। तो इसकी वजह से प्लीज़ ऐसे उल्टे सीधे आर्ग्यूमेंट्स मत जाया कीजिए कि जी फिर हार्ट अटैक तो सबको ही होता है और वो देखो जी उसको तो आज तक कुछ नहीं हुआ। बहुत सारे लोगों को बहुत कुछ हो चुका है, ऐसे इंसिडेंसेस काफ़ी आते रहते हैं। मैं तो सबके ऊपर वीडियो बनाता भी नहीं हूँ, और मैं तो कह रहा हूँ आप उनकी फैमिली से जाकर पूछिए जिनकी फैमिली में ऐसे कुछ इंसिडेंट हुआ है, उनके माँ बाप से जाकर पूछिए कि क्या अगर उनको दोबारा से एक चांस दिया जाए कि या they will choose their son और डॉटर और their life as an influencer या फिर their life as a जो भी उन्होंने इस्तेमाल करें ड्रग्स, वो I am sure कि उनका जवाब भी यही होगा कि लाइफ पहले है, ये सारी की सारी चीज़ें बाद में है। तो मेरी बातों को हमेशा ध्यान से सुना कीजिए और मेरी बातों पर मेरी बातों को ध्यान रखा कीजिए। कितनी बार आपको यही चीज़ समझाई जाती है, लेकिन फिर आप किसी गलत ट्रैक पर जाने की कोशिश आपकी रहती है। बिकॉज अभी रिसेंटली मैं आपको बता रहा हूँ कि मुझे डीएम आया था कि जी मैं सोच रहा हूँ बिकॉज इतने सारे बॉडी बिल्डर्स हैं और उन, उनको तो नहीं हुआ आज तक कुछ। प्लीज़ ऐसा नहीं है कि सब कुछ सब कुछ हर इंसान कैमरे के सामने आके बोल देता है। हर कोई तुम्हारे यूट्यूबर भैया की तरह बेवकूफ़ थोड़ी है कि अपनी ऑडियंस को आके बोल दे कि आप बेवकूफ़ हो।
खैर any case guys, the message is again the same, please stay away from all these things. आपके सामने एक इंसिडेंट है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एनाबॉलिक स्टेरॉइड लेते ही कुछ होगा, लेकिन it can be a contributing factor on one unlucky day and you want to make sure that that unlucky day does not come in your life unnecessarily. चलो यार, कुछ लोगों का तो मतलब उन्होंने अपना एक तरीके से प्रोफेशन ये बना लिया है, उनको अगर वो करना चाहते हैं करने दीजिए, आपको इससे कुछ नहीं मिलने वाला। और इसी मैसेज के साथ करते हैं गाइस इस वीडियो को एंड। वीडियो का अच्छा लगे तो अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर करना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना। इस वीडियो में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताना। मैं आपसे मिलूंगा फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। Natty and proud.